क्या आप जानते हैं इस तरह के sentences को कैसे बोलना चाहिए जहां आपको कहना हो वे लोग चाहते हैं कि कुछ गरवर हो वे लोग चाहते हैं कि धंगा हो वे लोग चाहते हैं कि धगड़ा हो मैं चाहता हूं कि अमन हो मैं चाहता हूं कि तरक्की हो वे लोग चाहते हैं कि हिंसा हो, यानि धगड़ा हो, तुम चाहते हो कि टेंशन हो, तो friends इस तरह के sentences को बोलने के लिए आप इस structure का इस्तेमाल करके अपने sentences को बोलेंगे, यानि इस तरह के sentences को बोलने के लिए सबसे पहले आप लिखेंगे subject, उसके बाद आप कहेंगे want that there should be, फिर आप वह word लिखें जो आप कहना चाहें जैसे, मैं चाहता हूं कि सांती हो, तो इस sentence के लिए आप कहेंगे, I want that there should be peace, यानि मैं चाहता हूं कि सांती हो, वे लोग चाहते हैं कि दंगा हो, तो इस sentence के लिए आप कहेंगे, They want that there should be a right यानि वी लोग चाती हैं कि दंगा हो वी लोग चाती हैं कि जंग हो तो इस sentence के लिए आप कहेंगे They want that there should be a war यानि वी लोग चाती हैं कि जंग हो या युद्ध हो वह चाती हैं कि टेंशन हो यानि तनाव हो तो इस sentence के लिए आप कहेंगे यानि वह चाहती है कि तनाव हो या टेंशन हो वह चाहती है कि कुछ गरबढ हो तो इस sentence के लिए आप कहेंगे अगर आप इस तरह के sentences को ना कर आत्मक बोलना चाहें यानि इनका negative sentence होगा यानि अगर आप कहना चाहें, मैं नहीं चाहता हूँ की दंगा हो, मैं नहीं चाहता हूँ की फसाद हो, मैं नहीं चाहता हूँ की टेंसर हो, मैं नहीं चाहता हूँ की जगड़ा हो, मैं नहीं चाहता हूँ की हिंसा हो, तो इस तरह के sentences को बोलने के लिए आप इस structure का इस्तिमा के लिए आप कहेंगे I don't want that there should be a right मैं नहीं चाहता हूं हिंसा हो I don't want that there should be a violence मैं नहीं चाहता हूं कि जंग हो तो sentence के लिए आप कहेंगे I don't want that there should be a war तो फ्रेंट उमीद करता हो कि इस तरह के sentences को आप बड़े शांदार तरीके से बोल पाएंगे जहां आप कहते हैं मैं चाहता हूं यह हो या मैं के description में दिया हूँ है फिर मिलेंगे कुछ और अच्छे लेसंस के साथ अब तक के लिए वाइं कि अ कि अ कि अ